ये मैंने 250 ग्राम भिंडी को अच्छी तरह से धोकर सुखाकर गोल गोल थोड़े पतले पीसेस में कट कर लिया है। भिंडी अच्छी नरम और फ्रेश लें। अब तवे पर दो बड़ा चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल गरम हो जाए तो एक पिंच हींग, आधा छोटा चम्मच राई, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा और दो सूखी लाल मिर्चों को तोड़कर डालेंगे। ज़ीरा तड़क जाए तो चॉप की हुई आठ से दस कलियाँ लहसुन की डाल देंगे, थोड़े से कढ़ी पत्ते और दो हरी मिर्च लंबाई में कटी हुई डालकर लहसुन के गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। लहसुन का कलर गोल्डन हो गया है, अब भिंडी डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच या टेस्ट के हिसाब से नमक डालकर मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट फ्राई करेंगे। भिंडी एकदम फ्रेश और नरम है और छोटे टुकड़ों में कटी हुई है, इसलिए इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। भिंडी फ्राई करते हुए लगभग चार मिनट हो गए हैं और भिंडी क्रिस्पी होने के साथ ही साथ सेवेंटी टू एटी परसेंट तक पक भी गई है। अब इसमें तीन से चार पिंच गरम मसाला पाउडर, क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर ना हो तो लास्ट में नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। दो छोटा चम्मच सौंफ का पाउडर डालेंगे। सौंफ के पाउडर से भिंडी की सब्ज़ी का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। सारे मसालों को भिंडी में डालकर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट और फ्राई करेंगे। लगभग तीन मिनट हो गए हैं और भिंडी अच्छी तरह से गल गई है और क्रिस्पी फ्राई हुई है। अब इसमें एक बड़ा चम्मच भुनी हुई मूंगफली, जिसे मैंने मिक्सर में मोटा मोटा पीस लिया है, ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। ये ऑप्शनल है, लेकिन इससे भिंडी की सब्ज़ी और मज़ेदार लगती है। अब इसके ऊपर हरा धनिया डाल देंगे और ये गर्मा गर्म 10 मिनट में क्रिस्पी फ्राई bhindi tawa masala तैयार है। इसे रोटी, पराठे, पूरी या खिचड़ी दाल चावल के साथ साइड में भी सर्व कर सकते हैं। बच्चे या बड़ों के टिफिन बॉक्स में दे सकते हैं। रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।